आज हम सुपर टेस्टी और हेल्दी रेसिपी शेयर करने वाले हैं। ये दिखने में जितनी ज़्यादा खूबसूरत लग रही है ना, ये खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये हेल्दी भी बहुत ही ज़्यादा होता है। तो अगर आप इसको बहुत ही कम मसालों के साथ बनाएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बने बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने ये लिया हुआ है बैंगनी पत्ता गोभी। मतलब ये जो बैंगनी कलर की पत्ता गोभी होती है वो इस सीज़न में बहुत ही आसानी से आपको Market में मिल जाएगी और ये दिखने में तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती है। तो इसको एक बार हमने पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया है और कट करने के बाद एक बार इसको हम और अच्छे से धुल लेंगे पानी से। तो ये देखिए कट करने के बाद ये इस तरीके की दिखती है और दिखने में तो ये बहुत ज़्यादा कलरफुल, बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है ना इसका कलर। तो चलिए अब इसको हम कट कर लेते हैं। तो इसके जो टुकड़े हैं ना उसे हमें लंबे लंबे पतले टुकड़े कट करने होंगे। जैसे हम पत्ता गोभी, एक पत्ता गोभी ही है बस इसका कलर ही चेंज है। तो जैसे हम पत्ता गोभी को कट करते हैं ना सेम वैसे ही इसको हमने कट कर लिया है। ये देखिए, और ये कट करने के बाद तो और ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। तो पत्ता गोभी को हमने कट कर लिया है और अब इसको एक बार पानी से हम और धुल लेते हैं, क्योंकि अंदर ये पूरा फूल होता है ना, तो एक बार और अच्छे से साफ़ कर लें तो थोड़ा सा ज़्यादा सही रहेगा। तो इधर पत्ता गोभी को हमने साफ़ कर लिया है, ये देखिए। और अब इसमें हम डालेंगे आलू। तो अगर आप आलू इसमें नहीं डालना चाहते हैं या नहीं पसंद है ना तो आप आलूओं को स्किप कर सकते हैं। दो आलू हमने लिए हैं और दो हमने टमाटर लिए हैं। और इस सब्जी को हम बहुत ही कम मसालों के साथ बनाएंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी ये सब्जी बनकर तैयार होगी। तो आलूओं को हमने धुलने के बाद इसको छील लेना है और आलूओं के हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेते हैं। आप चाहें तो आलूओं के बड़े टुकड़े भी कर सकते हैं, या आलू नहीं पसंद है तो ना डालें। तो ये देखिए आलू को हमने कट कर लिया है और टमाटर को भी हमने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। इस सब्जी को हम बनाएंगे सरसों के तेल में। तो गैस ऑन करके हमने कढ़ाई को रख दिया है गर्म होने के लिए। अब इसमें हम डालते हैं चार से पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल, क्योंकि सरसों के तेल में जो सब्जी बनती है ना वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए गैस के फ्लेम को हमने हाई कर दिया है। हाई फ्लेम पे आलूओं को हम फ्राई हो, होने देते हैं। आलूओं को हल्का सा हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो जब आलूओं को हम फ्राई करके सब्जी बनाते हैं ना तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इस सब्जी को तो आप टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं, पूड़ी पराठे किसी के साथ भी इंजॉय करें, बहुत ही परफेक्ट जाता है। तो ये देखिए आलूओं का कलर चेंज हो चुका है, आलू अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। ये देखिए तो आलूओं को हमने निकाल लिया है और तेल काफ़ी गर्म है तो और तेल इसमें हम ऐड नहीं करेंगे क्योंकि एकदम परफेक्ट है। तो अब यहाँ पे हमने आठ से नौ लहसुन की कलियों को इस तरीके से छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और इसको भी हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेते हैं लहसुन को। तो जब लहसुन को हम कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे, लहसुन का हल्का सा कलर चेंज होगा ना, उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच मेथी दाना। लेकिन जब लहसुन हल्का सा फ्राई हो जाएगा उसके बाद ही हमें इसमें मेथी दाना डालना है, नहीं तो मेथी ना वो जल्दी से जलने लगती है। तो देखिए लहसुन हल्का सा फ्राई हो गया है, मतलब भून गया है, तब इसमें हम डालते हैं एक छोटा चम्मच मेथी दाना और एक छोटा चम्मच हमने जीरे का इस्तेमाल किया है। अब इसको भी हम कुछ सेकंड के लिए भून लेते हैं। अगर आप मेथी नहीं पसंद करते हैं, नहीं डालना चाहते ना तो स्किप करें। और आधी छोटी चम्मच से भी कम हमने इसमें हींग का इस्तेमाल किया है। हींग तो सब्जी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर लाता है और डाइजेशन में भी काफ़ी हेल्प करता है।
तो ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है ना लहसुन। तो अब इसमें हम पत्ता गोभी को डाल देते हैं। तो थोड़ा थोड़ा करके पत्ता गोभी को डालें और इसको इस तरीके से मिलाते रहें ताकि जो लहसुन है वो अच्छे से मिल जाए, वरना अगर नहीं मिलाएंगे तो गैस अभी जल रही है, ऑन है गैस, तो नीचे से लहसुन और ज़्यादा काले हो जाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा करके डालें। और अभी हमने गैस के फ्लेम को हाई रखा हुआ है क्योंकि पत्ता गोभी में थोड़ा सा तो पानी होता ही है ना, तो हाई फ्लेम पर इसको जब करेंगे तो हल्का सा पानी इसका जो है जल जाता है और सब्जी जो है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बस इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। अब इसमें हम डालते हैं एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें हम बहुत ज़्यादा मसाले नहीं इस्तेमाल करेंगे। और एक चम्मच हमने यहाँ पर डाला है धनिया पाउडर। और ये हमने बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है, पाँच से छः हमने हरी मिर्च ली है। तीखा आप अपनी पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हरी मिर्च को डाल दें और इसको हम मिला देते हैं। नमक अभी हम इस्तेमाल नहीं करेंगे इस सब्जी में। इसको अच्छे से मिला देंगे और एक मिनट के लिए इसको हम ढककर पकाएंगे। एक मिनट से ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। मीडियम फ्लेम पे एक मिनट के लिए हम इसको ढककर पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें टमाटर को ऐड करेंगे। तो ये देखिए सब्जी को अच्छे से हमने मिला लिया है। तो अब इसमें डाल देते हैं आलू, जो आलूओं को भी हमने फ्राई किया हुआ था ना। आलू फ्राई हैं तो आलूओं को पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये जो पत्ता गोभी की सब्ज़ी है वो भी बहुत ही जल्दी बन जाती है, इसको भी पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो एक मिनट के लिए इसको हम मीडियम फ्लेम पे ढककर पका लेते हैं और एक मिनट से ज़्यादा इसे नहीं पकाना है क्योंकि उसके बाद हम टमाटर को भी ऐड करेंगे। तो एक मिनट हो चुके हैं। तो अब सब्जी को एक बार हम मिला लेते हैं। तो सब्जी हल्की सी कुक हो चुकी है। तो मिलाने के बाद अब इसमें हम डालेंगे बारीक कटे हुए जो हमने टमाटर लिए थे ना, तो टमाटर से बहुत ही बढ़िया इसमें टेस्ट आता है। तो टमाटर हमने दो इस्तेमाल किया है और इसमें अच्छा सा रिच फ्लेवर लाने के लिए एक पैकेट है मैगी मसाले का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, लेकिन ध्यान रहे मैगी मसाले में भी नमक होता है तो नमक का इस्तेमाल थोड़ा कम ही करें। और ये सूखी सब्जी है तो सूखी सब्जी में नमक वैसे भी थोड़ा सा कम ही डालना चाहिए। तो ये देखिए अब इसको हम मिला लेते हैं। मैगी मसाले से इतना बढ़िया इसका टेस्ट आता है ना, आप एक बार इसको बनाकर तो देखिए आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो बस इसको हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से, मतलब मिला लेते हैं। उसके बाद हम इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए ढककर और पका लेते हैं। मीडियम फ्लेम पे इसको हम पकाएंगे जिससे टमाटर जो है वो थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो इस सब्जी को पकने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए दो मिनट हमने ढककर पकाया है और अब इसमें हम डालते हैं एक छोटा चम्मच गरम मसाला। तो गरम मसाला भी हमने बहुत ही कम इस्तेमाल किया है और इसको भी हम मिला लेते हैं। और गरम मसाला डालने के बाद हम इसको केवल एक मिनट के लिए पकाएंगे। तो ये देखिए आलू हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, मतलब सब्जी हमारी एकदम अच्छे से कुक हो चुकी है। तो गरम मसाला हमने डाला है तो इसीलिए हमने इसको एक मिनट के लिए ढककर पकाया है। तो बस ये अब सब्जी को हम मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से मिला लेते हैं और गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। गैस बंद करने के बाद इसमें हमने बारीक कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता डाल दिया है जो देखने में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और ये सब्जी बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, बच्चों को भी इसको खिलाना चाहिए और आप लोगों को भी खाना चाहिए। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी भी होती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है, बहुत ही कम टाइम में ये बन जाती है। और ये पूड़ी पराठे किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर ट्राई करने के बाद आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा ना तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आप सूखी सब्जी की और भी रेसिपी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर अपलोड है, आप देख सकते हैं। तो हम मिलते हैं अपने नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।